मित्रों नमस्कार, मैं आज फिर आपके सामने उपस्थित हूँ एक नया वीडियो लेकर। आ, बहुत दिन से बहुत दिन से stammering मित्रों मित्रों का आग्रह था कि, कि सर आप वीडियो नहीं बना रहे हैं। मुझे भी बहुत दिक्कत हो रहा था, ऐसा कुछ काम में मैं फंस गया था कि करीब बहुत दिन से मैं बना नहीं पा रहा था। इस बात का हमको अफसोस है और मैं क्षमा प्रार्थी हूँ आप लोगों से मित्रों। और आज मैं आज मैंने कोशिश किया कि एक वीडियो आपके आप लोगों के लिए बनाया जाए और stammering के बारे में जो मेरा चल रहा था धारा उसको फिर से आगे बढ़ाया जाए और जो धारा रुका हुआ था, और एक नया इन्वेंशन के बारे में भी आपको बताया जाए और उससे किस तरीक़ा से stammering मित्रों को फ़ायदा होगा उसके बारे में भी बताया जाए। तो मित्रों मैं बताना चाहता हूँ कि फिर मैं फिर मैं आज उपस्थित हूँ अपने चैनल पर आप लोगों के सामने एक नया बात लेकर, stammering के stammerer दोस्तों के लिए एक नया कुछ ऐसा चीज़ लेकर कि जिसको करने में उनको फ़ायदा होगा, जल्दी इस बीमारी से निजात निजात मिलेगा। तो जैसा कि मैं पहले से ही अपने सारा पूरा के पूरा वीडियो में बताते आ रहा हूँ कि stammering एक एक बीमारी है, एक बैड हैबिट नहीं है, बैड हैबिट ऑफ speaking नहीं है। पिछले के तमाम वीडियो में मैंने इसके बारे में बताया कि आयुर्वेदा का क्या कंसेप्ट है इसमें इसमें कि stammering कैसे होता है, वात कफज है ये। सुश्रुत संहिता का श्लोक का भी मैंने उदाहरण दिया है इसमें कि किस तरीक़ा से जो है वात और कफ मिलकर शब्द वाहिनी नाड़ी को अवरुद्ध करके मूक मिनमिन और और गदगद पैदा करता है। इस तरीक़ा से मैंने अपने तमाम वीडियो के बारे में से बताया किस तरीक़ा से fear उत्पन्न होता है, कैसे कैसे stammering पहले होता है, fear बाद में होता है, घबराहट बाद में होता है, palpitation होता है, nervousness होता है और ये बीमारी के बाद होता है। stammering पहले हो जाता है बचपन में ही मैक्सिमम केस में और बाद में सारा complication आता है। इस इस सारा ये सारा चीज़ मैं पहले अपने सारा तमाम वीडियो में बता चुका हूँ, आप पीछे जाके देख सकते हैं। लेकिन मैं थोड़ा थोड़ा अब चूँकि बहुत दिन इसमें हो गया इसलिए मैं चाहता हूँ कि थोड़ा थोड़ा अपना पिछला बात भी आपको बता दूँ। उसके बाद जो नया चीज़ जो है मेरे पास, जो नया मैंने इसके बारे में कुछ खोज किया है, एक नया मैं एक नया मैंने जो दवाई बनाया है उसके बारे में भी मैं मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो हम हम इसको बताते आ रहे हैं आप लोगों को मित्रों कि ये एक एक बीमारी है। सबसे खास बात यह है, बार बार हमको बताने का मतलब यह है कि कोई बहुत सारे दोस्तों को दोस्तों को ऐसा लगता है कि नहीं, भ्रामक, ये गलत गलत बात है, बीमारी नहीं है। तो बीमारी नहीं है तो फिर तो फिर बचपन से ही कैसे हो गया? गलत आदत है, तीन साल से कैसे हो गया आपको गलत आदत? तीन साल में मैक्सिमम केस में stammering को हज़ारों stammerer पेशेंट को देखने के बाद मैं ये दावा के साथ मैं बता सकता हूँ कि ये बचपन से ही होता है मैक्सिमम केस में। तीन से पाँच साल में stammering का प्रॉब्लम चालू हो जाता है। टेन मिलियन पीपल भारत में हैं जनरली नॉर्मली ऑलमोस्ट जिनको stammering का है प्रॉब्लम। एक से दो करोड़ आदमी है भारत में। तो ये बीमारी नहीं तो गलत आदत कैसे हुआ? तीन चार साल में क्या गलत आदत हो गया? अचानक क्या उसको हो गया कि उसका आवाज़ फंसने लगा, जो स्मूथनेस नहीं है उसमें, किस तरीका ऑब्स्ट्रक्शन चालू हो गया? तो ये सब बहुत सारा ऐसा कंसिक्वेंसेस आप देखिएगा जिससे आपको साफ लगेगा कि ये एक डिजीज़ है। क्यों? चार पांच कारण तो चार पांच कारण तो हम आपको आपको बता देते हैं जो, जो मैंने देखा है कि एक तो पहले आप देखिएगा कि इसका कोई एक कॉन्सिक्वेंसेस नहीं है, एक तरीका का stammering नहीं है। जितने बच्चा आता है, जितना ही पेशेंट मेरे पास आया, सबका थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है stammering में। किसी का आवाज़ दूसरे साइड से निकलता है, किसी का चौकिंग कम है, किसी का चौकिंग ज़्यादा है, किसी का इतना ज़्यादा चौकिंग है कि एक शब्द निकलता है। वेरिएशंस है, डिफरेंस है। तो बीमारी नहीं है, अगर गलत आदत है तो इतना डिफरेंस कैसे हो गया? तो ये जो ये जो डिफरेंस है बचपन से होना है, कफ का का कॉन्सिक्वेंसेस सबको मिलना है, सिम्टम्स करीब करीब ऑलमोस्ट सभी में तो मैं नहीं बोल सकता हूँ कि बहुत लोगों में दिखाई देता है कि उनको कफ का कफ का बीमारी, हमेशा सर्दी रहता है, छींक आते रहता है, हमेशा कफ बढ़ा रहता है, एक तरीके से दिखाई देता है। तो ये सारा सारा कॉन्सिक्वेंसेस मिल जाता है। सुश्रुत संहिता में जो बताया गया है कि कफ और वात शब्दवाहिनी नाड़ी में जाकर उसको अवरोध करके मूक मिनमिन और गदगद पैदा करता है। इसका बाकायदा श्लोक भी मैंने आज से दस बीस वीडियो पहले मैंने डाला है, आपको लिंक भी डाल देंगे, आप उसको देखिएगा। सुश्रुत संहिता का किताब खरीद लीजिए आप, और चिकित्सा स्थान का पैंतालीसवां पैंतालीसवां अध्याय में आप जाके आप भी पढ़ सकते हैं। तो मेरा ट्रीटमेंट का जो बेस्ड है, आप as a Ayurvedic doctor MD in Ayurveda, मैं पोस्ट ग्रेजुएट इन आयुर्वेदा हूँ, तो मेरा जो ट्रीटमेंट का जो बेस है यही है। इसी कंसेप्ट पर मैंने इस ट्रीटमेंट को इस ट्रीटमेंट को चालू किया कि stammering को वात कफज का रोग रोग मानकर एक मैंने stammering क्योर पाउडर डेवलप किया।
तो उसके, उसको मैंने ट्रीटमेंट चालू किया उससे, और साथ में कुछ योगा का मैंने किया, जिससे कि बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन हो जाता है, बहुत ज़्यादा anxiety हो जाता है stammerer को। आवाज़ जब उसको दिक्कत होता है तो fear बढ़ने लगता है बाद में, फिर कहीं जाने से वो घबराने लगता है, इसलिए उसमें योगा का बहुत बढ़िया रोल है। मैंने तीन तरीका का प्राणायाम, तीन तरीका का योगा बताया, stammering क्योर पाउडर उसको बताया, और मैंने समय के साथ एक और दवाई डेवलप किया, stammering क्योर टैबलेट वन, जिसका नाम मैंने रखा, जिसका इफेक्ट ये हुआ कि बहुत सारा stammerer को मेंटल, मेंटल इरिटेशन हो जाता है, रात को नींद नहीं आता है, मेंटली इरिटेटेड रहता है, frustration हो जाता है, depression हो जाता है। तो ये depression frustration को दूर करने के लिए मैंने एक मेडिसिन निकाला जिसका नाम रखा stammering क्योर टैबलेट, और उसको मैं रात में देते, उसको रात सुबह शाम दो दो टैबलेट, दो टैबलेट सुबह, दो टैबलेट शाम, ऐसे करके मैंने देना चालू किया। उससे भी और तेज़ी से stammering ठीक होना चालू हुआ। अब मैंने एक इधर शोध किया है stammering क्योर टैबलेट टू। बहुत दिनों से मैंने, मैं इसमें लगा हुआ था कि किस तरीक़ा से और stammerer को ठीक करने के लिए और सुलभ इसको बनाया जाए। तो stammering क्योर पाउडर मैंने स्टार्टिंग में डेवलप किया, stammering क्योर टैबलेट वन डेवलप किया, stammering क्योर टैबलेट टू अब मैंने डेवलप किया दो महीना पहले। बहुत सारा ट्रायल, ट्रायल इस पर चल रहा था मेरा, तो हमको लगा कि ये बहुत ही बेनिफिशियल, इसलिए मैंने कहा कि अब इसका, इसके बारे में आप लोगों को बताना चाहिए। इसी, इसी के चलते कुछ लेट भी हुआ ये वीडियो लॉन्च करने में दोस्तों, इसी के चलते लेट भी हुआ। तो stammering क्योर टैबलेट टू का जो इफ़ेक्ट है, स्पेशल जो इफ़ेक्ट है, क्या करता है, इसके बारे में आपको मित्रों मैं आज बताना चाहता हूँ। तो बने रहिए दोस्तों मेरे चैनल पर, इस, इस चैनल पर बने रहिए। और आप लोगों को अगर थोड़ा सा भी फ़ायदा हो, थोड़ा सा भी लगे कि, कि ये जो नॉलेज मैं आपको बता रहा हूँ stammering ठीक करने के लिए, उससे थोड़ा सा भी फ़ायदा हो आपको, आपके इस, इस, इस दुख से, आपका वॉरी से, difficulty से आप, आप बाहर निकल सकें, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल का आइटम दबाइए और लाइक भी कीजिए, और दूसरे को भी बताइए, मित्रों को बताइए। बहुत सारे लोग stammerer हैं जिनके पास कोई उपाय नहीं है, speech therapy के गलत भाव, गलत डायरेक्शन में वो जाते हैं। मैंने देखा है कि speech therapy का बहुत नेग्लिजे, बहुत नेग्लिजेंस रोल है। जो लोग speech therapy से ठीक भी होते हैं वो, वो लोग हमेशा डरे रहते हैं। एक स्पेशल, इस, एक स्पेशल जोन में वो बने रहते हैं कि इसी तरीका से बनना है, इसी तरीका से बोलना है, रोज़ practice करते हैं उसके लिए, डेली टू डेली practice करके एक स्पेशल जोन में वो बोलते हैं। जबकि ये जो ट्रीटमेंट है, मेरा जो ट्रीटमेंट है stammering का, बीमारी का, तो ये बीमारी को ही निकाल देता है। रिलैक्स होके आप बात कीजिए, विदाउट, विदाउट टेंशन बोलिए, जैसे बोलना वैसे बोलिए, फियरलेस होके बोलिए और कोई practice मत कीजिए। ये सबसे बड़ा खासियत है।
तो मैं मेन तो आज मैं बताने आया हूँ आपके लिए कि जो मैंने ये टैबलेट टैबलेट डेवलप किया है जिसका नाम है stammering क्योर टैबलेट टू, उसका क्या इफ़ेक्ट है, मैंने क्या सोच के डेवलप किया। पहले तो मैंने पहले तो मैंने सोचा इसमें कि stammering क्योर पाउडर तो आपको वात कफ का जो ये सुश्रुत संहिता में जो बताया गया कि बीमारी है, उसके लिए मैंने एक दवाई दवाई निकाला stammering क्योर पाउडर वात कफ नाशक, जिसमें वात और कफ को का जो ये बीमारी को दूर करे। उसके बाद मैंने एक डेवलप किया टैबलेट की stammering क्योर टैबलेट वन, जिसमें मैंने देखा कि कि stammerer को anxiety, depression, इंसोम्निया बहुत सारा तरीका का complication होता है, खास करके anxiety उसको होता है, घबराहट होता है, nervousness होता है। तो उसमें इस टैबलेट का बहुत अच्छा रोल है। रात में दो गोली, दो गोली सुबह, दो गोली शाम, उसको काल्मिंग इफेक्ट है, इरिटेशन कम होता है। और उसके बाद हमको लगा कि fear fear में भी कुछ काम करना चाहिए कि सब कुछ हो रहा है लेकिन अभी fear उतना तेज़ी से कम नहीं हो रहा। जैसे जैसे stammering ठीक होता है, fear ऑफ कोर्स ठीक होता है, लेकिन जितना तेज़ी से होना चाहिए उतना तेज़ी से fear नहीं ठीक होता है। काफ़ी टाइम लगता है fear में निकलने में। एक्चुअली में बचपन से ही इसका एक दिमाग पर बोझा हो जाता है stammering का, जो पूरा भीतर में बैठ जाता है जाके कि आप बोल नहीं पाएंगे, और उसके उसके चलते fear भी जाके बैठ जाता है। कोई ऐसा stammerer हमको नहीं मिला, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट नब्बे परसेंट stammerer जो ये नहीं बोले कि हमको डर नहीं लगता है। लेकिन लेकिन कुछ लोग हैं, कुछ लोग इस टाइप हैं, दो चार परसेंट जो बोलते हैं कि बिना डर का हमको stammering होता है। तो लेकिन लेकिन नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट लोग कहते हैं कि डर हमको बहुत ज़्यादा है। उस fear पर मैंने काम किया, हमको लगा कि एक दवाई मैंने खोजा जिसका नाम रखा stammering क्योर टैबलेट टू, तो उस fear को बहुत ड्रास्टिकली कम करता है। तो तो मित्रों, आज मेरा वीडियो इसी पर है कि ये, ये स्टेटमेंट में मैंने एक मेडिसिन भी बनाया है stammering क्योर टैबलेट टू। अब मैं तीनों तीनों चीज़ को एक साथ ही, ही पेशेंट को देता हूँ, stammering cure powder, stammering cure tablet one, stammering cure tablet two, along with the along with the breathing breathing exercise. जो मैं जो ब्रीदिंग एक्सरसाइज बताता हूँ उसको भी बताता हूँ, वो वन टू एंड थ्री है। ब्रीदिंग एक्सरसाइज प्राणायाम तीन तरीका का मैं बताऊँ, जिससे कि जो सांस जो टूटता है वो सांस का आपका लय बना रहे, एनर्जी लेवल आपका बढ़ा रहे, प्राण ऊर्जा आपका आपका सही रहे, जो आपका प्राण जो आपका प्राण ऊर्जा डिस्टर्ब हो गया है। तो आज वीडियो में मैं यही आपको बताने बताने के लिए आया हूँ। दोस्तों, थोड़ा सा भी आपको लगे कि मेरा वीडियो से आपको फ़ायदा है तो लाइक सब्सक्राइब आप कीजिए। और बहुत जल्दी हम मैं अब प्लान में मैं बनाया हूँ कि हर दो दिन पर एक वीडियो मैं बनाऊँगा आपके पास, और आपके लिए आपके लिए और और इसको इसको आगे बढ़ाना है मित्रों, और इसको आप कभी भी भी stammering दोस्तों से ए, कहना है उसमें हमको कि जब भी आपको आपको दिक्कत हो तो हमसे आप मेरे व्हाट्सएप पर मैसेज भेजिए, कॉल भी कर सकते हैं। टाइमिंग टाइमिंग ले लीजिए पहले हमसे व्हाट्सएप पर, हम जब टाइमिंग दे दें उस टाइमिंग में आप कॉल कीजिए। हम चूँकि बहुत सारा डॉक्टर हैं, practice में रहते हैं, गवर्नमेंट में भी पोस्टेड हैं, इसलिए आप टाइमिंग लेके हमको हमसे आप बात बात चाहिएगा तो आप कर सकते हैं। लेकिन जनरली आप मेरे व्हाट्सएप पर मेरा पर आप अपना मैसेज डाल दीजिए, हम ऑफकोर्स आपको जवाब देंगे, आपको टाइम भी आपको दे देंगे, जो पूछना है आप हमसे पूछ सकते हैं। और मेरे यहाँ ट्रीटमेंट होता है ऑफकोर्स stammering का, बहुत दिनों से हो रहा है, सारा बीमारी का भी होता है, तो आप आ सकते हैं हमारे पास और इस रोग से आप निजात पा सकते हैं। ओके, धन्यवाद, जय हिंद।